Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज एक अगेन मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लेकर आ चुका हूं दोस्तों। और आज का जो वीडियो है एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो इसलिए होने वाला है क्योंकि आज आपको मैं बताने वाला हूं कि वैकेशंस में आपको क्या करना है। यानी कि आप एक चीज़ तो जान चुके होंगे कि यार आप लोगों के Diwali जो छुट्टी है ना, Diwali की जो वैकेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। इसका मतलब आप जो है एकदम आराम वाले मूड पे आ चुके होंगे, यानी कि अब आप सिर्फ और सिर्फ रेस्ट कर रहे होंगे, चीज़ें को एंजॉय कर रहे होंगे। ऑब्वियसली करना भी चाहिए, लेकिन यार कुछ चीज़ों का ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो कहीं ना कहीं पीछे रह जाओगे लाइफ में। इसीलिए दोस्तों आज का ये वीडियो मैं स्पेशली बना रहा हूं उन स्टूडेंट्स के लिए, ताकि मैं बता सकूं कि आप ये जो Diwali का वैकेशंस मिला है ना, इसका बेस्ट यूटिलाइजेशन कैसे कर सकते हो, इसकी प्रोडक्टिविटी को कैसे बढ़ा सकते हो और क्या करना चाहिए इस वैकेशन के अंदर। पूरा चार्ट बना के लाया हूं आपके लिए, एक एक पॉइंट्स एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो एंड तक देख लेना, ज़्यादा बड़ा नहीं लूंगा, वीडियो एंड तक देख लेना। आपको हो सकता है इस वीडियो देखने के बाद थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाए, इंस्पिरेशन मिल जाए और आप अपने इस वैकेशन का ना फायदा उठा पाओ। बाकी जैसा बाकी लोगों जैसा मत करना दोस्तों, ठीक है। मैं अगेन बोल रहा हूँ, ये लोग गलतियां करते हैं, लेकिन आप लोग मेरे स्टूडेंट हो, जे आर फैमिली से बिलोंग करते हो आप लोग, ठीक है, JrTutorials से बिलोंग करते हो, तो आप लोग गलती बिल्कुल नहीं कर सकते हो। और अगर आप करोगे भी तो मैं बैठा हूं उस गलती को करेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखना जरूर। तो सबसे पहली बात, आप सभी जानते हैं कि आप लोगों के एग्जाम्स ओवर हो चुके हैं। लाइक, जितने मैंने स्टूडेंट से बात किया, कुछ पर्सनल स्टूडेंट से भी बात किया, तो ऑलमोस्ट बाकी लोग के एग्जाम्स जो है वो खत्म हो गए। कुछ स्कूल्स ऐसे हैं जिन्होंने बोला है कि वो जो एग्जाम्स होगा वो Diwali के बाद वो लोग लेने वाले हैं। Diwali के जस्ट जो आपका 10 से 12 दिन का, 15 दिन का जो भी छुट्टी आपको मिला हुआ है अपने स्कूल की तरफ से, जैसे ही वो ओवर हो जाएगा वैसे ही आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, ऐसा कुछ स्कूल्स ने बोला है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आपके स्कूल्स ने कैसा बोला है, वो मुझे कमेंट करना, क्योंकि हर एक जो सिटी है, ठीक है ना, जैसे मैं मुंबई से बिलोंग करता हूँ तो यहाँ पे तो कुछ स्कूल्स में ऐसा है, लेकिन बाकी के जो सिटी है उसमें कैसा है मुझे कमेंट करके बताना। लेकिन मैं आपको आज एक कुछ स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं कि Diwali का वैकेशन का बेस्ट इस्तेमाल कैसे कर सकते हो। चलो, छुट्टी तो 10 से 15 दिन आपको मिल गई होगी, लेकिन सबसे पहला चीज ये है कि आपको एंजॉय करना बिल्कुल नहीं भूलना है। मतलब आप बिंदास क्या करो दोस्तों, एंजॉय करो। तो समझ लो आपके पास 10 से 15 दिन है एंजॉय करने के लिए। 10 टू 15 डेज का आपको वैकेशन मिला हुआ है, यानी कि 10 से 15 दिन का आपको क्या मिला है, छुट्टी मिली हुई है, वैकेशन मिला हुआ है। तो आप पूरा का पूरा ये 10 से 15 दिन क्या करना पसंद करोगे? बैठ के घर में सोना पसंद करोगे, गेम्स खेलना पसंद करोगे, या फिर उसमें से थोड़ा सा टाइम निकल के पढ़ाई करना भी पसंद करोगे? और अगर आप ऐसा कर लेते हो दोस्तों, यानी कि 10 से 15 दिन जो आपके पास एक्स्ट्रा है ना, ये जो वैकेशन हम लोग मतलब क्या होता है एक्स्ट्रा टाइम, तो ये जो एक्स्ट्रा टाइम है इसका अगर आप एक एक घंटा भी यूटिलाइज डेली करते हो तो 15 घंटे आ, आगे बढ़ जाओगे किसी और इंसान से। 15 घंटे आगे बढ़ना मतलब समझ में आता है दोस्तों, हम लोग को लगता है 15 घंटा बहुत छोटा चीज़ है, लेकिन कभी करके देखना वो 15 घंटे का कमाल, एक 15 घंटा जो है ना एक इंसान को टॉपर बना सकता है और एक इंसान को फेलियर बना सकता है, और ये सब आप जानते हो। यानी कि मेरा बोलने का कंक्लूजन क्या है इस पहले पॉइंट से कि आपको एंजॉय तो करना है आपके वैकेशंस को, जितना भी 10 से 15 दिन मिला है एंजॉय करना है, लेकिन उसमें से कम से कम दोस्तों एक घंटा तो टाइम निकाल लो, हमारे वीडियोस देख के आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो। एक घंटा कम से कम दोस्तों वीडियोस देखो, कम से कम 2 से 3 वीडियोस का टारगेट रखो, लेकिन साथ ही में आप क्या करोगे, वीडियोस देखने के बाद उसको प्रैक्टिस करो, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो मैथ्स हो, या फिर सोशल स्टडीज के जो वीडियो हम डाल रहे हैं, चाहे वो हो, रेगुलर तरीके से पढ़ाई करते रहना। ये हो गया हमारा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है सबसे इंपॉर्टेंट, और यहां पे मैं थोड़ा सा रिचुअल्स के बारे में बताना चाहूंगा कि अकॉर्डिंग टू Diwali, आपको पता है कि हमारा Diwali इस बार फोर्थ ऑफ नवंबर को आ रहा है, लेकिन जहां तक मेरे पेरेंट्स ने मुझे बताया है, रिचुअल्स के बारे में बताया है, बहुत सारी चीज़ें आप जानते हो अकॉर्डिंग टू हिंदू माइथोलॉजी। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप Diwali को कोई अच्छा काम करते हो तो वो काम साल भर होता है। ऐसा शायद आपके मम्मी पापा भी बोलते होंगे आपको, ये मैंने खुद ने नोटिस किया है। तो आप लोगों को मैं क्या एक रिकमेंडेशन दूंगा, थोड़ा सा बच्चों वाला रिकमेंडेशन है, I know that, लेकिन आपके राहुल सर बोल रहे हैं तो जरूर से थोड़ा तो फॉलो कर लेना। यानी कि एटलीस्ट Diwali के दिन यार एक घंटा टाइम निकाल के पढ़ लेना। Diwali के दिन मॉर्निंग का टाइम, दोपहर का टाइम कुछ नहीं करते हैं, जो भी मजा आता है Diwali का वो रात में ही आता है। फटाका फोड़ना, मिठाइयाँ खाना या फिर नए कपड़े पहन के दोस्तों के साथ घूमना, वो सब रात में ही करने में अच्छा लगता है, ठीक है। यानी कि आपका रात तो पूरा एंजॉय करोगे आप, लेकिन यार जो दिन का टाइम होता है उसमें आप कुछ नहीं करते हैं, यूजुअली सोओगे, टीवी देखोगे, गेम्स खेलोगे, तो उसमें से एक घंटा टाइम निकाल के क्या कर लेना, स्टडी कर लेना। क्यों बोल रहा हूँ ये स्टडी करने, क्योंकि अगर आप Diwali के दिन स्टडी करते हो तो कहा यह जाता है कि आपका Diwali एक ऐसा दिन होता है जो बहुत शुभ माना जाता है अकॉर्डिंग टू रिचुअल्स, एंड उस दिन किया हुआ काम आपको प्रेरित करता है कि आप वही काम साल भर करो। यानी कि अगर आप स्टडी में आगे बढ़ना चाहते हो, स्टडी के अकॉर्डिंगली आगे बढ़ना चाहते हो, तो अकॉर्डिंग टू सम रिचुअल्स आप अगर एक घंटा भी पढ़ लेते हो तो यानी कि आपके लिए बहुत अच्छी बात है, और यही चीज़ आपको आगे लेके जाने में हेल्प करेगी और आप स्टडी के मामले में बहुत आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ जरूर से फॉलो करके देखना और आप खुद एक्सपीरियंस करना कि मेरे लाइफ में क्या चेंजेस हो रहा है, तो जरूर से करना Diwali के दिन शुभ मुहूर्त जरूर से करना, ठीक है। नेक्स्ट टाइम आते हैं, यानी नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, प्लान योर शेड्यूल। यानी कि आपको अपना शेड्यूल को खुद प्लान करना है। बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाया हुआ है, टाइम टेबल के ऊपर बनाया है, शेड्यूल के ऊपर बनाया हुआ है, किस प्रकार आप टॉपर बन सकते हो वो सब वीडियोस बनाया हुआ है। दूसरे चैनल हमारे जे आर टॉक्स के ऊपर भी बहुत सारे ऐसे अलग अलग वीडियोस हमने बनाए हुए हैं। लेकिन आप अपना शेड्यूल को कैसे प्लान करोगे तो डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो। जैसे कि अगर मैं नॉर्मल तौर पर बात करूं कि अगर आप सातवीं के, आठवीं के, नौवीं के स्टूडेंट्स है तो आप दोस्तों पढ़ सकते हो आराम से, यानी कि आपको बहुत ज्यादा घाई नहीं है कि आपको तुरंत एग्जाम देना है। अगर आपका एग्जाम Diwali के बाद होने वाला है तुरंत, तो आप बहुत दबा के पढ़ो, बहुत दबा के स्टडी करो। लेकिन अगर एग्जाम नहीं है तो थोड़ा सा लाइटली पढ़ सकते हो, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं पढ़ो, क्योंकि अगर आप नहीं पढ़ोगे तो 10 से 15 दिन का गैप अगर पड़ जाता है ना, तो आपकी जो हैबिट है पढ़ाई करने की, वीडियोस देखने की, कंसेप्चुअल नॉलेज को याद रखने की, वो फीकी पड़ जाएगी और कोई भी चीज़ की आदत छूट जाती है। ये मैंने बार बार बोला है, the power of three A M, the power of consistency, ये अगर छूट जाएगी तो कहीं ना कहीं लाइफ में पीछे रह जाओगे। फिर उसको अडाप्ट करने में, वापस से शुरुआत करने में बहुत तकलीफ होती है। ये मैं करके देख चुका हूँ, ये आप लोग को गलती नहीं करने दूंगा मैं। तो सातवीं आठवीं नौवीं के स्टूडेंट्स दबा के पढ़ाई करो, हो सके तो जितना हो सके उतना पढ़ाई करो। लेकिन यार मैं दसवीं की अगर मैं बात करूँ, उनको तो बोर्ड देना है ना यार, तो उनको तो बोर्ड देना है, तो आप Board exam point of view पढ़ो सीधा। दसवीं का जो एग्जाम होने वाला है, ऑफलाइन होने वाला है, 99% चांसेस से ऑफलाइन होगा, तो आपको अभी से ही अपनी पढ़ाई कंटिन्यूसली जारी रखनी है। आपके लिए छुट्टी वुट्टी कुछ नहीं है दोस्तों, एंजॉय करो। दिन में 24 घंटे होते हैं, 8 घंटा सोने का निकालो तो भी 16 घंटे होते हैं, 16 घंटे में से आखिर 2 घंटा तो निकालो। टेंथ बोर्ड वाले सिर्फ 2 आवर्स निकालना है दिन में, 2 घंटा कोई बड़ी बात नहीं है। 2 घंटे में से एक डेढ़ घंटा तो आप सिर्फ वीडियोस ही देख लोगे, आपको आधा से ज़्यादा चीज़ें समझ में आ जाएगी। बाकी के हाफ एन आवर सिर्फ प्रैक्टिस करो, ट्रस्ट मी, रोज 2 घंटा करो, 15 दिन का मल्टीप्लाई बाय 2, 30 आवर्स आपके हाथ में आ जाएंगे और 30 आवर्स आप किसी और से आगे बढ़ जाओगे। तो ये जरूर से करके देख लेना। तो शेड्यूल प्लान करना और उसके हिसाब से वर्क करना और काम करना। उसके बाद क्या करना है, go for that extra effort. ये मैं क्यों बोलता हूं बार बार, जहां पे लगता है आपको कि मैंने 1 घंटा पढ़ लिया बस हो गया, चलो अब एंजॉय करेंगे, 1 घंटा हो गया, लेकिन जहां पे आपका मन खत्म होता है वहां पे अब शुरू होता है आपका extra effort. What do you mean by extra effort? कोई भी चीज काम करते हैं, जैसे हम गेम खेलते हैं कभी-कभी, तो हमको ऐसा लगता है कि यार आज गेम अच्छी नहीं हो रही, तो हम थोड़ा सा और मेहनत करते हैं, एक्स्ट्रा एफर्ट डालते हैं। कुछ भी काम होता है ना, जैसे रनिंग रेस लगाते हैं तो हमको लगता है कि हम हारने वाले, लेकिन थोड़ा सा और दम लगा के भागना शुरू करते हैं, क्या पता जीत जाए। तो सेम उसी प्रकार अगर आप 1 घंटा पढ़ लेते हो तो लास्ट का यार 1 घंटा होने के बाद कोशिश करो कि और 10-15 मिनट पढ़ लिया जाए। हो सकता है वो 10-15 मिनट में जो आपने पढ़ा, हो सकता है वही चीज के ऊपर क्वेश्चंस पूछ सकता है एग्जाम में, या फिर वही 10 मिनट रोज के 10 मिनट 15 मिनट आपके 4 दिन में 1 घंटे के बराबर हो जाएंगे। और एक एक घंटा मतलब समझ लो आप हर 4 दिन में पढ़ रहे हो तो कहीं ना कहीं आप बहुत आगे निकल रहे हो और आपको एक्स्ट्रा चीजें याद हो रही है, एक्स्ट्रा चीजें के बारे में नॉलेज मिल रहा है, कंसेप्चुअल नॉलेज मिल रहा है। तो always put your extra effort in your study. जब तक एफर्ट नहीं लगाओगे कोई भी काम नहीं होगा, ये मेरी बात याद रखना। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अगेन 10th standard की बात मैं कर रहा हूं। 10th standard students, great opportunity. क्यों लिखा है मैंने ग्रेट अपॉर्चुनिटी? आपके लिए अपॉर्चुनिटी से कम है क्या? मुझे बताओ कि आपको ये Diwali Vacation के बाद कभी छुट्टी मिलेगा पढ़ने के लिए? नहीं मिलेगा। सीधा आपके एग्जाम्स आ जाएंगे मार्च में, उसके पहले छुट्टी नहीं मिलने वाला आपको कि बेटा ये लो 10-15 दिन का छुट्टी ले लो, दबा के पढ़ लो। मिलेगा क्या मौका? नहीं मिलेगा। आपके स्कूल्स रहेंगे, क्लासेस रहेंगे, ऑफलाइन क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस या फिर जो भी है, आपकी इतना शेड्यूल आपका बिजी रहेगा तो आप एक क्लीन टाइम नहीं निकाल पाओगे उसमें पढ़ाई करने के लिए। तो ये जो अपॉर्चुनिटी मिला है 10 से 15 दिन का, अगर आपको छुट्टी मिला है तो it is the best opportunity. ये अपॉर्चुनिटी में चलो 1 से 2 दिन निकाल लो, Diwali सेलिब्रेट कर लो, थोड़ा टाइम पास कर लो, लेकिन ये अपॉर्चुनिटी को मत छोड़ना, क्योंकि ये जो आपको जो डेज मिले, जो हॉलीडेज आपको मिले हैं ना, ये हॉलीडेज में से आपको मेन जो है प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है। 2 घंटा 3 घंटा डेली पढ़ाई करो और कोशिश करो कि किसी एक सब्जेक्ट का मैं सिलेबस कंप्लीट कर दूं। कोशिश करो, टारगेट बनाओ। जैसे अगर आपके पास समझ लो 15 दिन है तो 15 दिन में हर 3-3 दिन का एक स्लॉट बनाओ। 3 दिन एक सब्जेक्ट, फिर 3 दिन एक सब्जेक्ट, 3 दिन एक सब्जेक्ट, 3 दिन एक सब्जेक्ट, 3 3 3 3 3 हो गया 15 दिन। मतलब 3 दिन में साइंस पढ़ो, 3 दिन में मैथ्स पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ो, ज्योग्राफी पढ़ो, पॉलिटिकल साइंस पढ़ो। देखो हर हर सब्जेक्ट तीन तीन दिन पढ़ोगे ना, यानी कि समझ लो तीन दिन में आप तीन चैप्टर भी पढ़ते हो तो हर एक सब्जेक्ट का आपका तीन तीन चैप्टर यहीं पे कंप्लीट हो गया। तो बचेगा कितना, पांच पांच छह छह चैप्टर बचेगा, वो तो आप आराम से पढ़ ही लोगे बाद में। यानी कितना ज्यादा लोड आपका जो था ना वो यहीं पे खत्म हो जाता है, आधा से ज्यादा लोड यहीं पे खत्म हो जाएगा। बस लास्ट में क्या करना बचेगा, बस रिविजन करना बचेगा। तो यही चीज मैं बता रहा हूं बार बार कि ये जो पंद्रह दिन का हॉलीडे जो मिला है उसको अपॉर्चुनिटी बनाओ, अच्छे से पढ़ाई करो, वही चीज मैं बोल रहा हूं, ठीक है। स्टार्ट एग्जीक्यूटिंग योर प्लान्स। जो भी प्लान आपने बनाया, जो मैं आपको बोल रहा हूं प्लान करो शेड्यूल को, जो भी प्लान आपने बनाया उसको एग्जीक्यूट करना शुरू करो, यानी कि अंजाम देना। ऐसा नहीं बस प्लान बना के बैठ गए, भैया हम तो चलो मजे मस्ती करेंगे, Diwali का टाइम है, फटाके फोड़ेंगे, फोड़ो, किसने मना किया है? तो फटाके फोड़ना मैं खुद फोड़ता हूँ जाके, लेकिन एक टाइम जो है मेरा उस शेड्यूल को बनाने के बाद, ठीक है ना। और केयरफुल होके फोड़ना, अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ अच्छे से फोड़ना, जो भी है एंजॉय करना, मिठाइयाँ खाओ, घूमो, रिलेटिव्स से मिलो, बहुत सारे एंजॉयमेंट करो, लेकिन साथ में यार पूरे चौबीस घंटे में से सिर्फ एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा निकाल लो, पढ़ाई करो, वीडियोस देखो, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो, जितना हो सके मैथ्स प्रैक्टिस करना दोस्तों, क्योंकि वो टाइम में ना ब्रेन आपका चलना चाहिए। तो मैथ्स प्रैक्टिस से बढ़कर कुछ नहीं होता है ब्रेन को चलाने में। ब्रेन डेड नहीं होना चाहिए। मैं हमेशा बार बार वर्ड बोलता हूँ ब्रेन डेड। ब्रेन डेड क्या होता है कि अगर हम दस पंद्रह दिन आइडियली बैठ जाते हैं और बाकी काम करते हैं लेकिन स्टडी का कुछ काम नहीं करते, तो हमारा ब्रेन जो है वो धीरे धीरे ब्लॉक होने लगता है, ब्रेन डेड होने लगता है। इससे क्या हो जाता है, हमें बाद में जब वही चीज़ पढ़ाया जाता है तो हमारा मन नहीं लगता है। लेकिन रोज आप एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा पढ़ाई की हैबिट डाल के रखोगे ना, तो ट्रस्ट मी आपका पंद्रह दिन के बाद भी वही उतना कॉन्फिडेंस रहेगा और वही आपका इंटेलेक्चुअल लेवल भी रहेगा। तो ये चीज जरूर करना। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, डू सम एक्स्ट्रा वर्क। अब ये एक्स्ट्रा वर्क मैं क्यों बोल रहा हूं, समझ लो कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम करने के लिए बोल रहा हूं। जैसे कि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, आप लोग लाइव सेशन में भी हमेशा कमेंट करते हो, सर हमें यूट्यूबर बनना है, क्या करना चाहिए, सर कौन सा बुक्स पढ़े, एक्स्ट्रा नॉलेज कहाँ से लाएं, इसका नॉलेज, स्टॉक मार्केट का नॉलेज या फिर फाइनेंशियल चीज़ों का नॉलेज, ऐसे बहुत सारी चीज़ जो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछते हैं। तो यही आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है ना, उसके बाद किधर टाइम मिलेगा आपको। मुझे एक बात बताओ, जो मैं आपको बोल रहा हूँ कि हॉलीडे आपको दस से पंद्रह दिन का जो मिला है, it is the best opportunity. दसवीं वाले के लिए मैंने अपॉर्चुनिटी बताया, क्यों? क्योंकि उनके पास टाइम है, वो पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा है कि आप पढ़ाई के साथ साथ इस दस से पंद्रह दिन का कुछ अलग एडवांटेज उठाना चाहते हो, तो यही तो बेस्ट टाइम है कुछ नया सीखने का, कुछ नया पढ़ने का, यही टाइम है। तो आप क्या कर सकते हो, बुक्स पढ़ सकते हो। कहां से मिलेगा books? There are so many books, मैंने रिकमेंड किया है। हमारे दूसरा चैनल जो है जिसका नाम है जे आर टॉक्स, उस पर जाओ, मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी, पहले ही बना के रखा था, बेस्ट फाइव बुक्स जो मैंने पढ़ा है और मेरी लाइफ उसने चेंज की है। वो बुक्स आपको बहुत सस्ते में मिल जाते हैं, अमेजॉन से मंगा लो, किधर से भी मंगा लो, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, मेरे आप ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना, लिंक मिल जाएगा, वहां से आप मंगा सकते हो। तो बहुत सारे बुक्स है, पढ़ो, देखो दस से पंद्रह दिन में तो आप एक बुक कंप्लीट भी कर लोगे पढ़ के। बस रीड तो करना होता है, उसको समझना होता है क्या लिखा है उसमें, तो नॉलेज मिलेगा। किसी बड़े बड़े ऑथर ने लिखा हुआ है, उन्होंने अपने लाइफ में क्या किया, वॉरेन बफेट जैसे लोग जो स्टॉक मार्केट के दुनिया में बादशाह है, जिन्होंने इतना पैसा कमाया, कैसे कमाया स्टॉक मार्केट में, सीखो, बुक्स पढ़ के सीखो कैसे करते हैं।
फाइनेंशियल चीज़ों के बारे में नॉलेज, इतने सारे बुक्स मैंने रिकमेंड किए हैं, लाइफ को लेकर नॉलेज, बहुत सारी चीज़। यूट्यूब पे किसी को काम करना है, स्टार्ट करो यूट्यूब चैनल, कुछ भी जो आपका फेवरेट चीज़ है स्टार्ट करो, 10 से 15 दिन मेहनत करो, देखो कुछ होता है क्या, हो सकता है आपका लक साथ दे, ठीक है ना। तो ये चीज़ करके देखो, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, सीखो, मुझसे पूछो, कमेंट करो, इंस्टाग्राम पे पूछो, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके पूछो मुझे, तो बताऊंगा यार, बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए लाइफ में, तो वो भी कर सकते हो, एक्स्ट्रा टाइम निकालो, ठीक है। तो बस इतना ही बोलना चाहूंगा, इतने सारे पॉइंट्स मैंने कवर कर दिए, तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। But last and not the least, जो कि है all the very best from my side, जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबको मेरी तरफ से एक हार्दिक बेस्ट ऑफ लक है। क्यों क्यों बोल रहा हूँ बेस्ट ऑफ लक? ऑलरेडी बहुत सारे लोग के एग्जाम्स हो गए हैं, उनके लिए भी बेस्ट ऑफ लक है कि आपका रिजल्ट अच्छा है, और जिनके एग्जाम्स आने वाले हैं Diwali के बाद उनके लिए भी बेस्ट ऑफ लक है। और बेस्ट ऑफ लक उनके लिए भी है कि जिन्होंने मेरा पॉइंट्स का मतलब समझा, जो मैंने इतना मेहनत करके ये पॉइंट्स बनाया और आपके लिए जो एक्सप्लेन किया, उनको अगर ये समझ में आ गया और एंड वो थोड़ा सा भी अपना 10% भी एफर्ट डाल के अगर वो कर लेते हैं, ये चीज़ के ऊपर काम करते हैं और ये 10 से 15 दिन का एडवांटेज अगर उठा पाते हैं, फ़ायदा उठा पाते हैं, तो definitely all the very best to those students जो बहुत अपने लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं। जो लोग नहीं सुनेंगे मैं उनके बारे में कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, क्योंकि जैसा मैंने आपसे बोला था, मेरा सपना ये है कि आप में से सब स्टूडेंट्स आगे बढ़े, अपने लाइफ में टॉप लेवल पे पहुंचे, और आप ऐसा करोगे तो डेफिनेटली मुझे लगता है बहुत आगे बढ़ोगे लाइफ में, ठीक है। तो जरूर से ट्राई करना। And last but not the least, happy Diwali in advance to all of you, ठीक है ना। happy Diwali मेरी तरफ से, ठीक है। हम ऐसे हमारे रिचुअल्स के हिसाब से इस प्रकार बोलते हैं, happy Diwali to all the my dear students, all my dear subscribers, जितने भी प्यारे दर्शक हैं, उनके पेरेंट्स अगर देख रहे हैं तो आप सभी को बहुत ही अच्छी happy Diwali, और उम्मीद करता हूं कि ये Diwali आपके लाइफ में खुशियां लेके आए, प्रॉस्पेरिटी लेके आए, ठीक है ना, हेल्थ लेके आए, वेल्थ लेके आए, हर चीज़ लेके आए, और आप हमारे से इसी प्रकार प्यार करते रहो, हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहो और अपने राहुल सर को ब्लेसिंग्स देते रहो इसी प्रकार। इतना ही बोलना चाहूँगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ कि जो भी पॉइंट्स हमने आज कवर किए हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप इस चीज़ के ऊपर सोचोगे और जरूर से प्रैक्टिस करोगे और कंटिन्यूसली पढ़ाई जारी रखोगे, ठीक है। और आपके कन्वीनियंस के लिए जैसा मैंने आपको बार बार बोला है कि प्लेलिस्ट हमारा अपडेट है, पूरा वीडियोस अवेलेबल है, जाओ अच्छे से वीडियोस देखो, पढ़ाई करो और शेयर करते रहो, ठीक है। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं दोस्तों। वीडियो पसंद आया है, कैसा लगा है कॉमेंट करना, पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना, अपने दोस्तों को शेयर करो, ठीक है ना। ये वीडियोस को शेयर करो क्योंकि मैं चाहता हूं हर बच्चा ये वीडियो देखे और उनको समझ में आए कि ये 10 से 15 दिन जो वैकेशन मिला है इसका कैसे फायदा उठाना चाहिए, ठीक है। तो अपने सारे दोस्तों को, रिलेटिव्स को, जितने भी आपके फ्रेंड है सबको ये वीडियो शेयर कर देना फटाफट से। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी Subscribe कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.